अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आई होव अपने इसका पिछला पार्ट देख लिया है और अगर नहीं तो इसका लिंक मेंने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मेंचिन किया है जीसे देखना ना भूलेगा वरना ये वीडियो आपके पल लेनी पड़ेगी अब इस पार्ट की शुरुआत में हमें कुछ सिपाईयों को दिखाया जाता है जो मेहल के मुख्ये द्वार के पास खड़े होकर पैरा दे रहे थे और तब ही उनके सामने एक उन्ट भागते वे आता है जिसके पीछे रसी से बदा ड्रैजन नाम का आदमी होता है जिससे सिपाईयों से लड़ने लगता है और अब ड्रैजन भी मैत्यूस का साथ देते वे उन सिपाईयों को मारने लगता है याने कि ये उनकी ही चाल थी वो दोनों अब मिलकर सिपाईयों को मार गिराते जिसके बाद वो मेहल के खजाने वाले कक्ष के पास आते पर जैसे ही ड्र से बचते हुए खजाने के कख्ष तक आने में सफल हो जाते हैं जहां सामने उन्हें राजा एलकमैन का कलश दिखाई देता है जिसे लाने का अधेश राजा जैकॉर ने मैथ्यूस को दिया था ड्रैजन कहता है कि यह कोई साधरन कलश नहीं है मैंने सुना है कि एक ऐसी चाब देता है ताकि वो कलश को उठा कर तुरंत उसे वहां रख दे पर जैसे ही वो उसे वहां रखते हैं उनकी ऊपर एक पिंजरा गिर जाता है जिसमें वो दोनों कैद हो जाते हैं अब मैथ्यूस एक हुक को दिवार पर फसा कर पिंजरे को थोड़ा खसका देता है जिससे दो उनों बाहर आने में सफल हो जाते हैं पर तभी उन पर सिपाई हमला करने लगते हैं और अब वहां कक्ष का गार्डियन आकर उनसे लड़ने लगता है जो उन पर बाहरी पढ़ जाता है और ड्रैजन उसे बंदी बनाकर मैथ्यूस को पिंजरे के अंदर से कलश लाने को कहत है इसलिए वो उसके अंदर चला जाता है और जैसे ही वो ड्रैजन को कलश देता है वो एक तूटे हुए पिलर को पिंजरे पर गिरा देता है जिससे पिंजरा बंद हो जाता है और फिर दो के बास ड्रैजन कलश लेकर वहां से भाग जाता है अब मैथ्यूस पिंजरे से न और वो नौरवानिया के राजा यानिक का बेटा है मुझे लगता है कि ड्रैजन उसकी शक्तियों को प्राप्त करना चाता है पर मैंत्यूस कहता है कि मैं वहाँ जाकर कलेश के साथ यानिक और ड्रैजन दोनों को मार कर उनका सिर लेकर आपके पास आऊंगा लेकिन जैकोर कहता है कि तुमें वहाँ युद्ध लड़ने नहीं बलकि शांती का प्रस्ताव लेकर जाना है और मुझे उम्मीद है कि वो मना नहीं करेगा इसलिए मैंत्यूस वहाँ जाने के लिए निकल जाता है इदर ड्रैजन यानिक को वो कलश दिखाता है जिससे देख वो एकदम खूश हो जाता है और उसी जमीन पर पटक कर तोड़ देता है जिसके अंदर से एक चाबी निकलती है जो देख ड्रैजन हैरान हो जाता है वहाँ ही मैंत्यूस यानिक के राजी में पहुँच जाता है और एक बार में जाकर कुछ सिपाईयों से कहता है कि मुझे यानिक से मिलना है क्या तुम लोग मुझे वहाँ ले जा सकते हो लेकिन सिपाई कहते हैं कि तुम यहां नहे लगते हो इसलिए तुमें पहले हमसे लड़ना होगा और इतना कहकर वो उससे लड़ने लगते हैं पर उन सिपाईों को जरा भी लड़ना नहीं आता था इसलिए मैथ्यूस को एक बीवार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती वो खूदी एक दूसरे की उपर गिरते पड़ते जा रहे थे जो देखने में काफी मज़ेदार लग रह था पर सिपाई उसे पकड़ कर फिर जेल में बंद कर देते हैं जहां मैथ्यूस की मुलाकार वैलिना नाम की लड़की से होती है जिससे ड्रैजन जबर्दस्ती शादी करना चाता है और ना करने पर वो उसे कूची दिनों में फासी देने वाला है इसलिए वो यहां से गुशता है कि सच बताओ तुम यहां क्या करने आये थे जीस पर मैथ्यूस कहता है कि जेकौर ने मुझे यहां शान्ती का प्रस्ताओ देने बेजा है जो सुनकर यानिक उसे ताबूर से बाहर निकाल कर उसके शान्ती के प्रस्ताओ पर हश्ताक्षर कर देते हैं पर यह द से से हटा कर खूर नौर्वनिया का राजा बनना चाहता है वहां ही आने कुन बिच्चु के काटने से एकदम तड़पने लगते हैं पर अपनी आखरी समय में चाबी ड्रैजन को ना देते हुए मैथ्यूस को दे कर अपना दम तोड़ देते हैं पर तभी वहां सिपाही आकर म मार गिराता है पर अब वहां और भी सिपाही आ जाते हैं इसलिए मैथ्यूस वहां से भागने लगता है पर आगे बढ़ते ही वह वैलिना से टकरा जाता है जो खुद भी चुपकर वहां से भागने की कोशिश कर रही थी इसलिए अब वो दोनों सिपाहीों को मारते हुए म शचत पर आकर गिरते हैं वेली ना उनसे कहती है कि हमें आपके मदद चाहिए क्योंकि मैंत्यूज के पास कुछ ऐसा है जिससे आप ही हमें समझ सकते हो इसलिए मैंत्यूस उन्हें वो चावी दिखाता है जिसे देख कर वो उन्हें चावी की पूरी कहानी सुनाते हैं कि इस चाबी से एलकेमन की जादूई महल का दर्वाजा खुलेगा और जो भी महल के अंदर जाकर उसकी ताज को पहन लेगा उसकी पास एलकेमन की सारी शक्तिया आ जाएंगी और फिर वो पूरी दुनिया का राजा बन जाएगा पर वहाँ जाने के लिए पहली सुलजानी होगी ज जीस पर मैत्यूस उन्हें पहले सुलजाने को कहता है इसलिए वो अपने काम पर लग जाते हैं और थूड़ी सुलजा भी लेते हैं पर जैसे वो वहां से जाने वाले होते हैं घर पर ड्रैजन अपने सिपाहियों के साथ आकर सभी को बंदी बना लेता है और सौरल का सुलजा कर सभी को छुड़ा लेता हैं और अब वो सभी उसी गाउं में पहुच जाते हैं जहां ड्रैजन अपने सिपाहियों के साथ सारे गाउंवालों को धंकाते हुए सवाल करता है कि बताओ मुझे एलकमेन का महलब कहा हैं पर किसी को इसके बार में मालुम नहीं होता है और सभी उस जगह आते हैं जहां डिवाइन गौड़ेस की मूर्ती होती है सौरेल कहता है कि यही इस गौड़ेस का मंदीर है और उसकी अंदर भी एक मूर्ती है जीसमें इस चावी को डालने का स्लॉट है इसलिए वो सभी महां जाने लगते हैं लेकिन वैलीना कहती है कि वहां मेरी बेहन की तबियत खराब है उसे गौड़ेस की मूर्ती के सामने पूजा करनी है इसलिए वो उन्हें वहां लेकर आती है ताम मैथ्यूस अपना कपड़ा हटा कर मूर्ती के पेट में बने स्लॉट में चावी डालता है जिससे जमीन अब हिलने लगती है जो देख ड्रै माज के बाहर बहुत दूर पहाड़ों पर वो महल दिखाई देता है वहां ही नीचे ड्रैजन के सिपाई पिलर तोड़ देते हैं जिससे मूर्ती के साल प्रीस्टेज भी नीचे आ जाती है और मैथ्यूस और बाकी सबी घोड़े पर सवारों कर वहां से भाग जाते हैं हैंडल उसे कुछ सोने की सिख्य देकर नक्षे की मांग करता है पर गैरों कहता है कि मुझे लड़कियों की लड़ाई देखना बहुत पसंद है इसलिए अगर तुम्हें नक्षा चाहिए तो वैलिना को मेरी सबसे जाबास फाइटर कैरा से लड़ना होगा जिस पर वैलिन करके उसे लड़ती है और उसकी दोनों हाथों को तोड़ कर रिंग के बाहर आती है जहां गैरों कुछ से कहता है कि तुमने कैरा का हाथ तोड़ दिया इसके लिए तुम्हें और सोना देना पड़ेगा लेकिन फिर वैलिना उसे भी मार कर धाराशाई कर देती है और अब उ सभी समभल कर रहना अब सभी जंगल के रास्ते हागे बढ़ने लगते वहीं यूनका पीछा करते हूए अपने सिपाईों के साथ वह आ जाता है लेकिन उसके साथ ही उंदर जाने से डर रहे होते हैं क्योंकि जंगल में ड्रैगन रहता है पर ड्रैजन उन्हें धमका कर अं नीचे गिर जाते जहां कुछ छोटी हाइट के आदिवासी लोग उन्हें बंदी बना लेते और किसी तरह का रिच्वल करने के बाद एक बक्सा खोलते जीस में से कई सारे खतरनाक मकडिया निकलती है जो मैंत्यूस और बाकियों पर चड़ने लगते लेकिन मैंत्यूस के पीर तुरंत उन्हें रसी से आजाद करके उन्हें कई तरह का खाना भी किलाते हैं वहीं अब आदिवासी का लेडर मैत्यूस से कहता है कि मैंने तुम्हारा रक्षा देखा है हम इस इलाके के रक्षक है मगर पहाडों की रक्षा ड्रैगन करता है और आगे जाने के लिए वही से जाना होगा इसलिए अगले दिन सभी पहाड के लिए निकल जाते हैं जाहां उन्हें एक बहुत ही विशाल रोबोटिक ड्रैगन दिखाई देता हैं जीसे देख सभी घबरा जाते हैं पर मैत्यूस को एक तरकीब सूसती है कि वो सौरेल की तरह कैनन बना कर खुर प वो फिर से कोशिश करता है और अब सीधे ड्रैगन के सिर की उपर आ जाता है जाहां उसकी आख में हाट डाल कर उसकी सिस्टम में लगे गेर को जैम कर देता है जीस से ड्रैगन वही धाराशाई हो जाता है जिसके बाद सभी आगे बढ़ते हुए एक पहाड के सामने आ जा जाता है और फिर वो सभी उसके अंदर जाकर दर्वाजा बंद कर देते हैं आप अंदर उन्हें अलकमन का आर्मर और भाला मिलता है लेकिन वहाँ ताज नहीं होता और तभी रेंडल वैलिना के गले पर तलवार रखकर दर्वाजा खोल देता है और वहाँ ड्रैजन अपन को आर्मर और भाला पैन कर एलकमन कहता है वो हवा में तैरने लगता है जो देख सभी हैरान हो जाते हैं लेकिन सोरल उसे ढकल कर कहता है कि ये जादू नहीं है ये कमरा और आर्मर मैगरेट का बना है और मैगनेटिक रिपलिशन के कारण ये हवा में उड़ रहे हैं पर ठाकर पठक देता है पर ड्रैजर की सिपाई ताज के लिए खजाने वाले कमरे को खोल देते हैं जीसमें पहले रेंडल जाता है पर वहा ताज नहीं होता और वो कमरा फिर अचानक से बंद हो जाता है जीस से वह वही मारा जाता है अब सोरल मैथ्यूस को पहली का मतलब जाता है जहां एक गुफा होती है और वो उस गुफा से होते हुए कमरे में आ जाता है जहां जमीन पर गोल्डन और सिल्वर रंग के पत्थर होते हैं और यदि उसने गलत पत्थर पर पैर रखा तो वहां भाले निकल कर उसे मार देंगे तब वो पहली के अनुसार एक पैर गोल्डन तो दूसरा सिल्वर पर रखकर आगे बढ़ जाता है और रास्ता पार होते ही वहां एक कमरे का दर्वाजा खुल जाता है जहां उसे हवा में तैरता हुआ तास दिखाई देता है इधर ड्रैजन भी सिपाईों के साथ भाले वाले कमरे में आ जाता है और जैसे ही ए पर राग लगने लगती है इसलिए वो तुरंत उस ताज को पहन लेता है जीस से उस पर राग का कोई असर नहीं होता है और देखते ही देखते आग भुज भी जाती है पर तब ही हुआ ड्रैजन आकर उससे लड़ने लगता है जिससे उसकी हाठ से ताज गिर जाता है और तूरंत उसे पहन लेता है और अब मैथ्यूस जैसी उसकी तरफ तलवार फेकता है ताज की शक्ती से उसे कुछ नहीं होता जो दीख ड्राजन कहता है कि अब में भगवान बन गया हूँ पर तब ही वो अचानक बर्फ में बदलना शुरू हो जाता है जिसकी बाद मैथ्यूस उसे पहले की आखरी लाइन का मतलब सुनाता है कि जिसका दिल साफ होगा वो ही इस ताज को पहन सकता है और बागी बर्फ में बदल जाएंगे और अब मैथ्यूस बर्फ बने ड्राजन को अपनी तलवार से टुकडे टुकडे कर देता है जिसकी बाद वो सौरेल के पास आता है जिसने अपना अदम तोड़ दिया था लेकिन जैसी मैथ्यूस उसे ताज पहनाता है उसकी शक्ती से वो जीवित हो जाता है जो देख वैलिन और मैथ्यूस दोनों खूश हो जाते हैं और अब वो तीनों गुफा से बाहर आ जाते हैं और फिर मैथ्यूस ताज और चावी दोनों को गुफा के अंदर डालकर उसे हमेशा के लिए दफन कर देते हैं ताकि कोई इसका गलत प्रयोग ना कर सके अब मूवी के आखरी सीन में ड्रैजन के मरने के बाद नए राजन सोरल को बना दिया जाता है लेकिन वो अपना ताज वैलिना को पहना देता है जिस पर सभी खूश हो जाते हैं और वैलिना भी सभी से अब कहती है कि आज से सारे राज में सभी को विज्ञान की शिक्षा दी जाएगी और इसी हैपी एंडिंग के साथ ही मूवी यहीं समापत हो जाती है आशाय आपको मेरी एक्स्पिनेशन पसंद आई यदि हाँ तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सकाइब करके सपोर्ट करना ना भूले मिलते हैं अगले एक्स्पिनेशन वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों